तो जैने दोस्तों मेरा ना मैं अतुल और स्वागत आपका अपनी यूटीब चनल अतुल टेक बजार दोस्तों मैंने एक वीडियो पहले पहले बताया था कि व.12 वाला अपडेट उन लोगों को मिल रहा है 6.7 वाला कलारोस का जिन लोगों को बीटा टेस्टिंग चालू है रियल्मी एकस्टी में तो दोस्तों आप और भी बहुत सारी यहां पर लिक्स निकल के आ गई है बहुत सारी इमेजेस निकल गया गई रियल्मी एकस्टी के र वर्जन मिला है उन्हें 6.7 कलारोस के साथ एंडरॉड 10 भी मिला है जिसमें ऐहां पर डार्क मोड वाला फीचरस प्रॉइड कर दिया गया है और आप ये लो मोट देख सकते हो ये लो नहीं है ये एक्शिल में ऑरक मोड प्रॉइड के बहुत प्लस की तरह यह आपको यहां पर देखने को मिलता है तो यहां पर देख सकते हो realme xt लिखा बीटा टेस्टिंग यहां पर वर्जन लिखा है 6.7 चलिए अब बात के लिए नोडिफिकेशन पैनल की तो नोडिफिकेशन पैनल का व्यार में भी मैं आपको बहुत पहले पता चुका हूँ गए विए तो इस टेप का आपको कुछ अपदेखने को मिलता है यहां पर जो आइकॉंस है काफी सिंपल और कलर्फुल लुक वले दिखते हैं और यहां पर डा की बात करो तो आपको कुछ स्टैप का लुग देखने को मिल जाएगा यहां पे जो वालियम बारjest इस टैप कर देखने को मिलेंगे और यहां पे जो आइकों से हैं 6.7 में आपको कुछ इस type का volume bar गरे option जो है step का देखने को मिलने वाले हैं यहां पर दुस्तों मादसान ने बोला था कि ColorOS 7 में जो Google पे से हम जो डाउनलोड करते हैं वो option नहीं दिखते है notification में तो अब ColorOS 7 में मिलेगा तो यहां पर आप देख सकते हो गूगल प्ले से अगर आप कोई भी एप्स डाउनलोड करते हो तो notification में आपको देखने को मिल जाएगा ColorOS 7 में यह जो दोस्तों ColorOS 6.7 है आगे चलके ColorOS 7 में बदल जागा क्योंकि बीटा टिस्टिंग चली तो 6.7 है और आप अगर उपर की तरफ देखोगी तो यहां पर जो इस्टेटरस बार है इसमें जो operators वगरे हैं इसे light side में कर दिया गया है और left side में सिर्फ आपको timing दिखता है उपर जो आप देख रहे हो वो ColorOS 6.0.1 है तो यहां पर आपको कुछ इस setup का देखने को मिलता है और जब ColorOS 7 आएगा तो यहां पर आपको only timing देखने को मिलेगा left side में और right side में सारे सारे आइकॉन चले जाएंगे और जो पैटरी आइकॉन है कुछ इस टैप से आपको changes देखने को मिलेगा अब यहां पर बात कर लेते हैं जो सबसे बड़ा attraction है तो यहां पर जो है always on display आपको देखने को मिलने वाला है इसमें जो clock जो है बडिजिटल और analog clock को option दिया गया है आप चाहिए तो digital और analog clock यहां पर चूज़ कर सकते हैं और यह जो है always on display आपको देखने को मिल जाएगा सामने lock screen में और अगर तो आपको digital clock को संदे तो digital clock में यहां पर बहुत सारे आपको options देखने को मिल जाएंगे, analog और digital clock में बहुत सारे यहां पर changes, और अलग अलग तरह के clocks आपको देखने को मिल जाएंगे, जिससे आप यहां पर lock screen में रख सकते हैं, always on display के दूरू, और यहां पर आपको देखने को मिलेगा, camera section में बहुत बड़ वाला changes, यहां पर जो expert mode है, इसमें बहुत ज्यादा work किया गया है, और realme के तरफ से बोला गया है, जो ported mode है, और जो night escape है, इसमें बहुत ज्यादा work किया गया है, और बहुत सारा camera improvement आपको देखने को मिलने वाला है, color OS 7 में, वैसे तो यह 6.7 है, बट आने वाले color OS 7 में, आपको बहुत सारे ज्यादा से ज्यादा functions देखने को मिलने वाले है, और यहां पर जो camera UI है, इसे totally change कर दिया गया है, और यहां पर दोस्तो किसी ने telegram group में ये screenshot भी post किया था, तो आप देख सकते हो color OS 6.7 जो है, realme XT में कुछ इस type का देखने को मिल जाता है, वैसे दो color OS 7 जो है realme XT में सबसे पहले मिलने वाला है, इसके बाद X series वगएरे को मिलने वाला है, इसके बाद दोस्तो जो pro series है उसको मिलेगा, और बाद में जो बच्ची उपचे series है उसको मिलेगा, और realme की सारी devices को color OS 7 मिलने वाला है, और color OS launching जो है चाइना में 28th November को होने वाली है, और इंडिया में 26th को, तो देखते हैं color OS 7 क्या कब आता है और क्या कुछ feature इसमें देखने को मिलते हैं, दोस्तो इस वीडियो में इतना ही और ये वीडियो आपको पसंद आपको तो प्लीज से मेरे चैनल को लाइक से और सबस्क्राइब करना ना भूलिएगा, तब तक लि जाएं दोस्तों बोलते रिए, वन्दे मातरम